नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने Helping Gourav यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज मैं Beltron डीओ का जो एग्जाम हुआ था सत्रह दिसंबर 2019 को फर्स्ट शिफ्ट का, उसका मैं क्वेश्चन पेपर लेकर आ गया हूं आपके सामने। दोस्तों अभी मैं जितना भी क्वेश्चन पेपर लेकर आ रहा हूं वो सिर्फ फर्स्ट शिफ्ट का लेकर आ रहा हूं। दोस्तों जैसे ही फर्स्ट शिफ्ट का टोटल क्वेश्चन खत्म हो जाएगा उसके बाद मैं सेकंड शिफ्ट का लेकर आने वाला हूं और उसके बाद थर्ड शिफ्ट का। दोस्तों अगर ये पूरा आप क्वेश्चन आंसर रट लेते हैं तो आपका Beltron Stenographer का एग्जाम को क्रैक करने से कोई नहीं रोक सकता है। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज के टॉपिक को। उससे पहले मैं आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपके लिए ये वीडियो यूजफुल हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और वीडियो को शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज के टॉपिक को। पहला क्वेश्चन, एम एस एक्सेल में फ्रीज किए गए पेन को हटाने के लिए विंडो मेन्यू पर क्लिक करें और फिर डैश पर क्लिक करेंगे। तो फ्रीज पेन पर क्लिक करेंगे, फ्रीज पेन का ऑप्शन होता है। आगे बढ़ते हैं। डैश फॉर्मेटिंग के पुनरावलोकन करने का एक अच्छा तरीका है, मतलब जो आप फॉर्मेटिंग करते हैं उसको पुनरावलोकन पूरा देखना चाहते हैं तो वो कौन सा तरीका है, तो प्रिंट प्रीव्यू पर आप जाकर देख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। जब आप किसी वर्कशीट या वर्कबुक को सुरक्षित करते हैं तो क्या होता है, सभी सेल लॉक हो जाते हैं। बिल्कुल सही है, क्योंकि केवल एक सेल लॉक नहीं होती है, केवल एक पंक्ति या केवल एक कॉलम जो है सेव नहीं होती। अगर आप वर्कशीट या वर्कबुक को ही अगर सेव कर दिए तो वर्कशीट और वर्कबुक के अंतर्गत ही कॉलम, पंक्ति और सेल आता है, तो इसलिए पूरा सेल ही लॉक हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। एम एस वर्ड में कंट्रोल प्लस सी डैश के समान होता है, तो कंट्रोल प्लस सी से कॉपी होता है। आगे बढ़ते हैं। डैश कंप्यूटर नेटवर्क पर उपयोगकर्ताओं को सूचना, संसाधनों, सेवाओं और अनुप्रयोगों की पेशकश करने वाले सर्वर डैश के रूप में कार्य करता है, तो होस्ट के रूप में वो कार्य करता है। आगे बढ़ते हैं। एम एस एक्सेल 2016 में इनमें से कौन सा वैध डाटा प्रकार नहीं है, तो वो इमेज है। इमेज डाटा के रूप में नहीं होता है। नंबर, संख्या, नाम, टेक्स्ट वगैरह जो भी होता है वो एक आपको डाटा का प्रकार होता है, जबकि इमेज एक डेटा का प्रकार नहीं होता है। आगे बढ़ते हैं। विंडोज़ एक्सपी में ऑक्शन सेंटर एक डैश होता है, तो अधिसूचना होता है, नोटिफिकेशन जिसको बोलते हैं। सबसे निचली स्लाइड से पहली स्लाइड पर जाने के लिए कीबोर्ड पर डैश दबाते हैं, तो होम, क्योंकि हम लोग नीचे से ऊपर जा रहे हैं तो होम दबाएंगे, और ऊपर से अगर सीधा हमको नीचे आना होगा तो एंड पर क्लिक करेंगे। आगे बढ़ते हैं। सोर्स प्रोग्राम क्या है? H L L, high level language इसका फुल फॉर्म है। एच एल एल में लिखे गए प्रोग्राम को मशीनी भाषा में रूपांतरित करना, मतलब हाई लेवल लैंग्वेज का जो प्रोग्राम है उसको मशीनी भाषा में कन्वर्ट कर देना ही सोर्स प्रोग्राम कहलाता है। मेल मर्ज का उपयोग करके आप एक डैश भी बना सकते हैं। क्या बना सकते हैं? तो इनवेलप आप बना सकते हैं मेल मर्ज का उपयोग करके।
अपनी एक्सेल वर्कशीट को पासवर्ड से सुरक्षित करना दूसरों को आपके डेटा के साथ छेड़छाड़ करने से रोक सकता है। यह कथन क्या है? बिल्कुल सही है। अगर आप अपने वर्कशीट या वर्कबुक में पासवर्ड लगा देते हैं तो क्या होता है कि कोई भी आपके डेटा के साथ छेड़छाड़ नहीं कर पाएगा। ये बात सही है। एम एस विंडोज़ की बूटिंग के बाद आने वाली मुख्य एवं पहली स्क्रीन को क्या कहा जाता है? जैसे आपका सिस्टम ओपन होता है, बूटिंग होता है, मतलब ओपन हो जाता है, तो सबसे पहला जो स्क्रीन दिखता है उसको हम लोग क्या कहते हैं? तो डेस्कटॉप कहते हैं। आगे बढ़ते हैं। डैश हाइपरलिंक बनाने के लिए प्रयुक्त शॉर्टकट कुंजी है, तो हाइपरलिंक के लिए कंट्रोल के होता है। कंट्रोल जे से जस्टिफाई होता है, कंट्रोल we से पेस्ट होता है, कंट्रोल के से हाइपरलिंक होता है और कंट्रोल एच से फाइंड एंड रिप्लेस का ऑप्शन खुलता है। मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि कंट्रोल एफ अगर आप प्रेस कीजिएगा तो फाइंड का ऑप्शन होगा, कंट्रोल अगर आप एच प्रेस करते हैं तो रिप्लेस का ऑप्शन होगा और कंट्रोल के साथ अगर आप जी प्रेस करते हैं तो गो टू का ऑप्शन खुलता है। आगे बढ़ते हैं। आपके द्वारा उपयोग किए जाने वाले पासवर्ड पर लंबाई, वर्ण या संख्याओं के संबंध में कोई प्रतिबंध नहीं है, लेकिन पासवर्ड डैश होते हैं। कोई भी प्रतिबंध नहीं है कि हम छोटा अक्षर ही डालेंगे या बड़ा अक्षर डालेंगे या विशेष वर्ण जैसे में हैच, डॉलर या एट द रेट ऐसा कुछ डालेंगे, तो ये क्या है, केस सेंसिटिव है। आगे बढ़ते हैं। एम एस वर्ड में कट, कॉपी और पेस्ट बटन होम टैब के डैश पर स्थित होता है। तो होम टैब के क्लिप बोर्ड पर जो स्थित होता है। होम टैब पर सबसे पहले आपको लेफ्ट साइड में जो फर्स्ट पे दिखेगा वो क्लिप बोर्ड का ऑप्शन होगा, दूसरा फाउंड का ऑप्शन होगा और तीसरा आपको अलाइनमेंट का ऑप्शन होगा, चौथा नंबर का। दोस्तों आप जैसे जैसे सिस्टम के साथ आप जुड़ते जाइएगा अपने लैपटॉप या सिस्टम के साथ, वैसे वैसे आपको ऑटोमेटिक आपको हर एक एक ऑप्शन आपके दिमाग में धीरे धीरे सेट होते चले जाएगा। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। एम एस एक्सेल में आप दो से अधिक सेल को मर्ज कर सकते हैं, तो बिल्कुल ये बात कथन सही है। ये दो क्या, हम दस सेल को भी जोड़ सकते हैं, पचास सेल को भी जोड़ सकते हैं, तो ये बिल्कुल सही है। आगे बढ़ते हैं। एम एस वर्ड एक डैश सॉफ्टवेयर पैकेज है, तो वर्ड प्रोसेसिंग है। वर्ड जो एम एस वर्ड है क्या है, वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर है। इनमें से कौन सा चिन्ह एक ईमेल पते के दो भागों को अलग करता है? ये तो सबको पता होगा, एट द रेट. आगे बढ़ते हैं। हम डैश व्यू पे स्लाइड को हटा सकते हैं, स्लाइड सॉर्टर। निम्नलिखित में से कौन सा एम एस एक्सेल में प्रयुक्त फंक्शन नहीं है? ए एल टी कोई भी फंक्शन नहीं है एम एस एक्सेल में। जब आप एक नई खाली वर्कबुक खोलते हैं तो सेल, स्तंभ और पंक्ति डैश में सेट हो जाती है। किसमें सेट हो जाती है? तो अप्राप्त मतलब डिफ़ॉल्ट रूप में सेट हो जाती है। यहाँ पे मैं एक चीज़ और ऐड करना चाहूँगा जो मैं पिछले वीडियो में बताया था कि रो की हमेशा हाइट होती है, पंक्ति की जो होती है हमेशा हाइट होती है। और यहाँ पे जैसे डिफ़ॉल्ट लिखा है ना, तो आपसे पूछ सकता है कि रो की हाइट डिफ़ॉल्ट क्या होती है, तो रो की हाइट डिफ़ॉल्ट जो होती है वो चौदह पॉइंट चार मतलब फोर्टीन पॉइंट फोर होती है।
और कॉलम की जो होती है वो हमेशा चौड़ाई होती है, स्तंभ की हमेशा चौड़ाई होती है। और अगर ये क्वेश्चन कर दिया कि कॉलम की जो चौड़ाई होती है वो डिफ़ॉल्ट क्या होता है, तो 8.11 होता है। याद रखिएगा दोनों, 8.11 कॉलम की होती है और रो की 14.4 होती है। आगे बढ़ते हैं। आप अपने कंप्यूटर में सहेजी गई कोई तस्वीर एक्सेल वर्कशीट में कैसे डाल सकते हैं? तो इंसर्ट टैब पर क्लिक करके चित्र का चयन करेंगे और इंसर्ट करने के लिए अपने पीसी पर जहां फोटो है उसको खोज लेंगे और उस पर क्लिक करके फिर इंसर्ट पर क्लिक कर देंगे तो वो ऑटोमेटिक इंसर्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। डैश एक निर्दिष्ट विशेषताओं के एक सेट के साथ एक स्लाइड है जिसे अन्य स्लाइड बनाने के लिए आरंभ बिंदु के रूप में उपयोग किया जाता है, तो स्लाइड मास्टर। एक स्कूल में computer club bites and nibbles के सदस्य एक स्प्रेडशीट का उपयोग करके अपने वार्षिक अंतर स्कूल संगोष्ठी में सभी प्रतिभागियों के लिए भागीदारी प्रमाण पत्र तैयार करना है और मुद्रित करना चाहते हैं, जिसमें आयोजनों और स्कूलों के साथ भाग लेने वाले छात्रों का विवरण दर्ज किया गया हो। इनमें से कौन सी ऑफिस तकनीक वांछित परिणाम प्राप्त करने के लिए सबसे उपयुक्त है? मेल मर्ज। आगे बढ़ते हैं। डैश सुविधा जो कैंची की एक वास्तविक जोड़ी का उपयोग करने के समान है, आपको दस्तावेज से चयनित पाठ्य टेक्स्ट को हटाने और अस्थायी रूप से ऑफिस क्लिपबोर्ड पर रखने की अनुमति प्रदान करती है, तो वो कट होता है। कैंची की तरह जो आप बना हुआ देखते होंगे अपने सिस्टम पे, उसको कट बोलते हैं। एम एस एक्सेल में ऑटोफिल प्रविष्ट डाटा फिल हैंडल की मदद से की जाती है। ये बात भी बिल्कुल सही है कि हम लोग हैंडल की मदद से ये काम कर पाते हैं। आगे बढ़ते हैं। डैश कस्टम मेल बनाने के लिए प्रयुक्त एम एस वर्ड का एक शक्तिशाली विशेषता है, तो मेल मर्ज है। डैश द्वारा प्रदान की जाने वाली विशेषताओं और सुविधाओं में डाउनलोड वर्कबुक और पासवर्ड प्रबंधन शामिल है, तो वेब ब्राउज़र है। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी इंटरनेट से जुड़ने के लिए एक मूलभूत आवश्यकता है? आईपी प्रोटोकॉल। आईपी का फुल फॉर्म इंटरनेट प्रोटोकॉल। आगे बढ़ते हैं। उपयोगकर्ता को मॉनिटर पर प्राप्त होने वाले अंतिम आउटपुट को क्या कहा जाता है? तो वो सॉफ्ट कॉपी कहा जाता है। जो आप अपने सिस्टम पर जो भी आप डाटा तैयार करते हैं उसको जो अंतिम रूप में आप देखते हैं उसे आप सॉफ्ट कॉपी कहते हैं, और जो आप प्रिंट करके निकाल लेते हैं पेपर में उसे हम हार्ड कॉपी कहते हैं। तो दोस्तों आज के लिए सिर्फ इतना ही। सत्रह दिसंबर का जो क्वेश्चन है उसको मैं एक से लेकर तीस तक करवा दिया है। अब इकतीस से लेकर साठ तक मैं नेक्स्ट वीडियो में करवाने वाला हूँ। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपके लिए यूजफुल हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और वीडियो को शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं फिर आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।